Jammu Kashmir की एक ऐसी घटना मैं इस वक्त आपको बताऊंगी जिस पर यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच है। सच ये है कि अखनूर इलाके में एक लड़की जिसका नाम विजय है, उम्र 24 साल, उसे सांप काट लेता है। उसके बाद आनन फानन में लोग पहुंचते हैं उसे अस्पताल लेकर, घर वाले, और अस्पताल में डॉक्टर कई दिनों तक उसका इलाज करते हैं और उसके बाद खबर ये आती है मरमाहत करने वाली कि उसकी मृत्यु हो गई है। घर वाले रो पीट कर उसे ले जाते हैं, चिता पर डालते हैं, उसका अंतिम संस्कार करना है। लेकिन तभी एक ऐसा करिश्मा होता है जिस पर आप शायद यकीन ना कर पाए, लेकिन ये सच है। करिश्मा ये होता है कि जिस विजय की अभी तक मैं मौत की खबर आपको सुना रही हूं, वो विजय जिंदा हो उठता है। चिता पर उसको आ, उसकी बॉडी में हरकत लोग देखते हैं और उसके बाद वो उठ खड़ा होता है और तब सबके चेहरे जो अभी तक मायूस थे वो सब खुश हो जाते हैं। ये आपको कहानी फिल्मी लग रही हो, किताबें लग रही हो या किंवदंती लग रही हो, लेकिन ये सच है। अखनूर का विजय जिंदा हो उठा है और ये सब किसी करिश्मे से कम नहीं है। हालांकि सांप काटने की घटनाओं में ये बहुत बार हमने देखा है और आपने भी अपने आसपास बड़े बुजुर्गों से ऐसा सुना होगा कि सांप काटने वाली घटनाओं में आ, कुछ हद तक चांसेस ये होते हैं कि वो व्यक्ति जिंदा हो सकता है, जहर उतर जाए या कुछ वो करिश्माई चीज़ें होती हैं या फिर कुछ और उसका वैज्ञानिक एंगल होगा जिस पे रिसर्च डॉक्टर्स को ही करना है। लेकिन डॉक्टर्स को भी एहतियातन कदम उठाना होगा, ये भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब विजय जिंदा हो उठा, ये करिश्मा हुआ, तो उसके बाद घर वाले बहुत नाराज़ हुए उस डॉक्टर को लेकर जिसने विजय को मृत घोषित किया था। अब लोग ये प्लानिंग कर रहे हैं, अभिभावक विजय की ये प्लानिंग कर रहे हैं कि इस डॉक्टर पर हम केस करेंगे, केस फाइल करेंगे, क्योंकि इस तरीके से लापरवाही किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस घटना का मैं दूसरा पहलू बताती हूँ, लेकिन वो किंवदंती है। आ, मैं दावे के साथ आपके सामने कह सकती हूँ कि इसे आप उस तरीके से ना माने, लेकिन बड़े बुजुर्गों से हमेशा हमने सुना है कि जिस भी व्यक्ति को सांप काटता है उसे नहीं जलाया जाता है। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है कि कई बार ये करिश्मा हमने बहुत पहले भी देखा था, उसे अमूमन नदी में या फिर जो आसपास के पोखर तालाब हो वहाँ पे उसे बहा दिया जाता है। और वो बहाने का तरीका भी होता है कि केले के थम पे जिस पे आप डूब नहीं सकते हैं, वो पानी के बहाव के साथ धीरे धीरे दूर दराज के इलाकों में चला जाता है। और इस बीच अगर कोई करिश्मा होना हो तो उस व्यक्ति के पास उसके घर का एड्रेस पता भी होता है, या तो वो खुद चला आ जाए या अब अगर नाबालिग है और उसे समझ नहीं है तो कोई अगर और उसे घर पहुंचा सकता है तो वो भी वैसे भी आ सकता है। लेकिन ये किंवदंती है, मैं फिर आपके सामने दोहराऊं, ऐसा सिर्फ हमने सुना है। लेकिन विजय की घटना को देखते हुए एक बार फिर ये सवाल जहन में आता है कि क्या सांप काटने के बाद भी उम्मीद बनी रहती है? अगर डॉक्टर्स हाथ खड़े भी कर दें कि कोई व्यक्ति जिंदा हो सकता है, ऐसा अमूमन होता नहीं है, लेकिन विजय के साथ जो जम्मू कश्मीर के अखनूर का रहने वाला है उसके साथ ये हुआ है। और उम्मीद यही की जा रही है कि पहले जैसे ही उसकी दिनचर्या हो उसी तरीके से विजय आगे बढ़े, क्योंकि महज वो 24 साल का है अभी, उसकी पूरी ज़िंदगी बाकी है। लेकिन घर वालों के जहन में एक डर समाया हुआ है, गुस्सा है। उनका ये कहना है कि हम डॉक्टर को किसी भी सूरत में नहीं छोड़ने वाले हैं, हम कानूनी लड़ाई इसके खिलाफ लड़ेंगे, क्योंकि इसकी लापरवाही की वजह से एक जिंदा व्यक्ति को हमने ले जाकर चिता पर सुला दिया और इसने क्योंकि मृत घोषित किया था इसलिए हमने ऐसा कदम उठाया।